बोई फ्रेंट से बहस के बाद रेलवे ट्रेक पर कूधी महिला आ गई तेज रफतार ट्रेन महिला ने आखिर ऐसा क्यों किया? वीडियो में देखा जा सकता है कि बहस के बाद महिला रेलवे ट्रेक पर उतर गई और तबी एक तेज रफतार ट्रेन आ गई महिला ट्रेन और प्लेटफॉर्म के बीच फस गई थी उत्तर प्रदेश के आगरा का एक हैरान करने वाला मामला सामने आया है एक महिला रेल्वे स्टेशन पर प्रेमी से विवाद करने के बाद रेलवी ट्रेक पर उतर गई और उसी समय एक हाई स्पीड ट्रेन आ गई महिला ट्रेन और प्लैट्फोर्म के बीच में फस गई और बुड़ी तरह कंपीर हो गई मामला आगरा के राजा की मंडी रेलवी स्टीशन का है मिली जानकारी के मुताबिक सुबा सारे दस बजे के आसपास महिला प्लैट्फोर्म पर मौजूद थी और प्रेमी से बात चित कर रही थी लेकिन दोनों के बीच किसी बात को लेकर विवाद हो गया और महिला प्लैट्फोर्म से उतर पट्री पर पहुँच गई इसी दोरान ट्रेन आ गई वीजियो में देखा जा सकता है कि जैसे ही महिला प्ट्री से नीचे उतरी तेज रफतार ट्रेन पहुँच गई लगकी वापस प्लैट्फोर्म की तरफ आने लगी लेकिन तब तक ट्रेन की चपेट में आ गई और प्लैट्फोर्म ट्रेन के बीच फस गई बताया जा रहा है कि वह काफी दूर तक खिसरती गई और बुरी तरह घायल हुई मिली जानकाडी के नुसार 38 साल की महिला कि शोर नामक युवक के साथ लिव इन रिलेशन में थी बॉइफ्रेन को डराने के लिए महिला ट्रेन की पट्रियों पर चली गई तभी ट्रेक पर केरला एक्सप्रेस आ गई ट्रेन केरला एक्सप्रेस थी जो आगरा केंट से राजा की मंटी स्टेशन की दरफ आ रही थी लरकी के ट्रेन के नीचे आने के बाद ट्रेन रोकी गई और बॉइफ्रेंड भी जा कर लरकी को देखने लगा कुछी देर में स्टेशन पर भी रिकत्रित हो गई उसे बाहर निकाल कर अस्पताल में भरती करवाया गया बताया जा रहा है कि महीला की आलत बहुत गंबीर है जी आरपी ने उसे बाहर निकाल कर अस्टन मेडिकल कॉलेज में भरती कराया है अभी तक बिवात को लेकर कोई अधिक जानकारी सामने नहीं आई है न्यूस टेस्ट रिपोर्ट सच तरियलिटी